आप कौन सा मक्का लगाए हैं लक्षमी गोल्ड कितना में लगाए हैं एक विघामे अच्छा एक चीज आप बता सकते हैं किसान भाई को आप इसमें क्याठो पानी दिये हैं तरी लगा के दो बार अच्छा तरी जो मिटी हम लोग बोलते हैं मिटी में क्या सब दिये हैं अब उसके बाद पहला पानी में पचास किलो जाइं चिट दिये हैं उसके बाद नहीं अच्छा आप इतना दो खाद दिये तीन पानी दिये हैं अब इसमें आप बताईए आपका जुए मक्का है लक्षमी गोल्ड इसमें आपको क्या सब खासियत लगा अच्छा एक बताईए आप इस बार फर्स्टे बार लगा हैं क्या अच्छा अच्छा पिछले बार भी तियां लगा हुआ था मक्का लगा हुआ था अच्छा आप अपने देख लिजिएगा कि हम में क्या उबजा है एक चीज आपको हम बता दें कि जब भी आप बीज खर दें खास करके किसान भाई के लिए बीज खर दें तो बीज खरिदने में कोई धर्फर नहीं कोई जल्दिवाजी नहीं सोच समझ के खरिदना इस बात को आप भी मानते हैं अगर मान लिया जाये हम आज हम वीज कोई भी ब्रांट का खरिद लिए सही जर्मिनेशन नहीं हुआ अनि सही उपज नहीं हुआ उसका सही विकास नहीं ग्रोथ नहीं हुआ भुट्टा अच्छा नहीं आया वजन नहीं आया तो क्या होगा उ विश्वास के साथ खरी दिये और उसके बारे में बैक्ग्राउंड क्या है उपता करके खर दिये अभी जो आप बोले कि हम लक्षमी गोल्ड पिछले बार हम कोई किसान हमको बताया चाहें देखे हम खुद तब इस बार लगाए विश्वास हो गया तब ना और एक चीज आपको बता देते हैं मेरे कंपनी में आप देखते होंगे मेरा जो भी लोगो है उसके बाद जो भी वो पोस्टर है उसमें फाइप जी लिखाता है अब फाइप जी का कारण क्या है यह बात आपको हम बता देते हैं और स्वता किसान आप आप जो जितना बात हम बोलेंगे वह बात आप सोते हैं देख लिजिएगा कि ऐसा बात मिला की नहीं पहला इसका है germination आप खुद बताइए कि जिस समें आपका पोधा जलमा होगा उस समें क्या solid के solid जलमा उसमें कहीं कोई दिकत ने दूसरी बात growth जो हमरा पोधा जब जलम के दो पता के बाद आया होगा तो उसका एक अलग light होगा देखने में और बहुत जल्दी बिक्सित हुआ होगा फैला होगा पोधा क्या सही बात है कि नहीं उसके बात grain ग्रेन जो आप अभी जो भुटा है आप अपना खुद बोले कि मेरा भुटा में light है चमक है यहीं है इसका सबसे बड़ी खासियत ग्रेन ग्रोथ और इसका ग्रोथ और ग्रेन दोनों एक अलग लाजबाब है इस बात को आप मन रहें कि नहीं उसके बाद weight आजाता है और सबसे बड़ी बात क्या है बोस आप एक बात मान लीजिए कि जो मका में वज़न हो light हो उसको क्या काता बेपारी दो रुपिया जादे लेता है इस बात को मानते है न और वह सारी गुन आपको इसमें मिल लहाई कि नहीं और पाश्मा इसमें दिया है just like gold, gold means sona जिस तरह sona अपना भाव कितनों पुराना से पुराना क्यों न हो जाए वह अपना रंग नहीं छोडता उसी तरह मेरा लक्ष्मी गोल कभी अपना उपजगम नहीं होने तो गीर क्यों न जाए और एक बात आप खुद देख लिए हो जाएंगे मेरा मक्का में एक बरीखासिया आता है गिरता है वी टूटता नहीं है सही बात है जोग जायेगा एक दूसरे पौधा पर जोग थोड़ा लंबा होता है पोधा इस बात को हम भी मानते मर्जर से तूटके अलग नहीं होता है क्या चाहिए अगर जितना बात हम आपको बोले क्या ऐसा बात आपको इस मक्का में लगा कि नहीं बोले हम चैनल लगा वरहाकनी बोलेए थिक दन्यवाद किसानबाइब अभी आपको मेरे सिनियर आए हुए है खुद उनके बारे में और हम से मताब्ति आगे और बता रहे Чер rhymes को इनके बारे में और बिसेश क्या नाम बताया आपका मुल्ना पडेल जी आप देखिए कितना मस्क और मुटक इस मक्का का दाना मुटक है दाना और आप इसमें सबसे बरी खासियत यह देखेंगे इसका बलरी बहुत ही पतला होता है मैं आप एक गुट्टे को तोल के आपक सकते हैं यह देखिए यह देखिए अगया कि देख रहे हैं और आप भी देखिए किसा पतला है बल्री बहुत हैं और इसमें धारी कि जो संख्या है एक दो तीन चार पांचो साथ आट नोग दास ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा सोला सुला धारी कहा है और इसमें दाना एक धारी में जो दाना है यहां तक की ऊपर भी एक दाना बैठा हुआ है तो आपको कैसा लग रहा है यह बहुत बेहतर मक्का है या नहीं है देखिए जितना भी आप आगे आगे पांस साल में मक्का खरीदेंगे मक्का जो खरीदेंगे उसका गाच लंबा होगा चुकि आज का जितना भी फार्मर है हमारे फार्मर को सौमन सबासो मन मक्का चाहिए तो सौमन सबासो मक्का परकिर्टी हमारे बस में नहीं है ठीक है गि लेकिन हमारा परस्कृती पर बस नहीं है तिर भी आपने देखा हो गार्ट का यह गीर गिया है तो ऺेड को यह ढून Patreon लेकिने के lesa लोगिया कर्मी में भी जो आप हमने अपना बहुमूल समय दिया है हम आपको कोटी-कोटी धन्यवाद देते हैं मैं आभी आपका एक बाएक मितर का भुट्टा ले जाओंगा और उसको आपके घर पे जा करके तॉल के दिखाऊंगा धन्यवाद कर दो मैं आपके लुट्टा कर दो आपके तॉल सब कर दूल का बहुमूल कि अज़ खूआए जब लाग ज़ या कि एक उड़ बढ़ां गासंगी तरी शमात्राश चरेंगे ज़ डिए आप गास्थना माना मा कि ज़ बेपाईंगी झादके साथ कि ज़ीद ज़ी।